तो कैसे हैं आप उमीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे और आपका पूरा परिवार भी ठीक ठाक होगा और आज की वीडियो जो हम ले करके आए हैं दोस्तों वो है इंटे कच्ची इंटे कैसे बनाई जाती हैं और यह जो हमारे कारिगर है देखिए क्या कारागिरी द ताकि मैं आप लोगों का प्यार और स्पोर्ट पा करके नए-णे टॉपी के आपर वीडियो ले करके आता रहता हूं दोस्तों और आता रहूंगा तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं यह देखिए दोस्तों एक वीडियो मैंने पहले भी डाली थी उसमें भी आप सबने मुझे काफी प्यार दिया है तो यह देखिए दोस्तों यह कच्छी इंट जो बनाई जाती है यहां पर कारीगरों दोबरा क्या करागिरी है देखिए मैं थोड़ा नजदीक ले जा करके आ चिना रख्या देखिए आप नजदीक ले जाकर के मैं दिखा देता हूं यह देखिए क्या कारागिरी है और करीगरों चाहिए को इनाम भी देना चाहिए और इनकी तारें कर दोस्ते ही काराखिण करना हरके बसकी बात नहीं और मैं तारीफ और प्रशंस्ता करता हूं इन सबी कारीगरों की जो विचारे यहां बनाते हैं तो यह कच्ची इंटे हमारे घर में लगती है जब पक जाती है यह बठे में दोस्तों तो यह हमारे घर बनाती है पके घर बनाती है एक जमाना था जब कच्ची इंट हैं लेकिन इसमें फर में यूज किये जाते हैं दोस्तों आप सभी को पता होगा इसके बाद यह बठे में जाएंगी महां पर यह पकेंगी फिर बाहर निकलेंगी फिर हमारे घरों को जो है बनाएंगी तो इन इंटों की करनी भी हम नहीं दे सकते क्योंके देख लीजिए दो कि जितनी की जाए दोस्तों कम है बहुत कम है इस धर्ती मा को तो प्रमात्मा भी नमस्कार करते हैं और नमन करते हैं और इसके उपर अबतार ले करके आते हैं और दुनिया को जो है पापों से मुक्त कराते हैं और करते भी हैं तो यह देख लीजिए पीछे तक बहुत ही ज जाया जाएगा फिर वहां से निकाल के आगे जाएंगी घर बनाएंगी सबीके तो यह देख लीजिए दोस्तों बहुत ही ज्यादा एंट हैं आपर और इन इंटों के अपर भी मैं थोड़ा फोकस कर रहा हूं कि यह कारागिरी जो है उनकारीगरों की करनी हम नहीं दे सकते ज बिचारे दिन रात करके मेहनत तब यह इंट बनाते हैं आलग यह ठंड का मौसम है तो हाथ भी उनके सुन हो जाते हूंगे पैर भी सुन हो जाते हैं बैठे रहते हैं वह पाउं के भार कोई भी काम करना दोस्तों असान नहीं है लेकिन करना तो पड़ता है क्या करें पर यह पर यह वीडियो है तो ऐसी करागिरी नहीं कर सकता दोस्तों इसके लिए भी उनर सीखना पड़ता है पहले पतनीन वेचारों ने कहां कहां जा करके यह उनर सीखा है तब यह अपना दिखा रहे हैं ऐसे कोई काम नहीं होता बिना सीखें ठीक है जी तो यह देख ली करता है कि यहां पर पर रखी है निकारीकरों ने और मैं अप्रसेंसा भी करता हूं कि यह अपना जो है इस काम को leaders प्रोटी चलाें असे और अपना खर्च जो है श्मय पूर्ड कर और आगे भी इसको बढ़ाएं प्रोस्ताहन दें और अच्छी अच्छी इसके उपर जो है वीडियो में बनाता रहूंगा दोस्तों यह देख लेजिए इदर भी पढ़ी है कुछ इंटे सूखने के लिए डाली गई है यह सब अलगी मैं आता रहता हूं यहां लेकिन कई बा दाली गई है यह देखिए यह थोड़ी अभी कल ही शायद शेटान लगई है यहां पर सुखने के लिए यह देखिए तो काफी ठीक ठाक करेगरी कर रखी है बिलकुल है काभी लेतारी प्रोग्राम है यह और मैं सरहना करता हूं इसकी ऐसी वीडियो मुझे कमी मिलती है बन और फर्मों के साथ यह इंटे बनाई जाती है बहुत ही अच्छी यहां पर कारागिरी कर रखी है इस सब सुख रही है सुखने के बाद फिर यह तैयार हो जाएंगी और आज यहां पर कोई नहीं है दोस्तों क्यूंकि यह इंटब सुखेंगी भठे में जाएंगी दोबार जगह है इदर ली साइड जहां में पिर रहा हूं उदर ली ही है परली साड में गया था उदर कम है जगह यहां जाता है तो यह दूर तक फैला हुआ इंटोगा जो है सूखने के लिए डाला गया लंबा एक तरह से शेड कहते हैं हम इसको अलग यहां पर शेड नहीं है ले रहता दिख रहा है वहां पर यह जाएंगी वह हमारे चाचा जी का बठा है और बहुत ही पुराना बठा है उनसे भी बहुत आधर सतकार और प्यार हमें मिलता रहता है घर्वाले रिष्टे हैं उनसे हमारे तो इस वीडियो को आप जादा से जादा लाइक करें और शेयर क ताकि इन कारीगरों को जो है हिम्मत मिले प्यार मिले रहबत मिले इनकी जो कारागरी है उसकी तारीफ हो यह देखों हो तरह जाते हैं इसपर जाते हैं इस तरह दूब दिए ईए त्वहाओं की सब्सक्राइब यह देखिए आप यह बनाया गए जो है तो मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए आप अपना और अपने पुरे परिवार का ख्याल रखिएगा जय हिंद बंदे मात्रम दोस्तों आप